समुद्र किनारे मिली दुनिया की सबसे अजीबो गरीब चीजें। 2012 में फ्लोरिडा में बीच पर फ्लोटिंग आईबॉल मिली थी। ये आईबॉल समुद्र के पास टहल रहे एक आदमी को मिली थी। वो आदमी इस आईबॉल की पहचान करने के लिए उसे वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन कमीशन ले गया। ऐसा होते ही पूरे एरिया में समुद्री मॉन्स्टर की अफवाह फैल गई। FWC ने रहस्य पर पर्दा उठाते हुए कहा कि ये आंख एक मछली की है जो अपना वजन 635 किलो तक बढ़ा सकती है। नंबर 2, सितंबर 2005 में समुद्र से एक अजीब तरह का विशालकाय जीव निकला। इसका वजन लगभग 8 किलो था। ये जीव कैलिफोर्निया के न्यूपोर्ट बीच पर मिला था। ऐसा माना जाता है कि ये क्रिएचर गहरे पानी में रहता है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक किसी मछली का पीछा करते हुए ये समुद्र के बाहर आ गया होगा।